हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत। प्रिय विद्यार्थियों, आठवीं क्लास का आज जो एग्ज़ाम हुआ है, तो आठवीं क्लास का इंग्लिश का जो एग्ज़ाम हुआ है उस इंग्लिश के पेपर का अपन यहाँ पे सॉल्यूशन कर रहे हैं। पूरा पेपर नहीं है, जितने क्वेश्चंस मिले हैं उसके हिसाब से अपन सॉल्यूशन करेंगे। तो सबसे पहले करते हैं रीअरेंज जो सेंटेंसेस थे आपको जिनका, जिनको सीक्वेंस में जमाना था, तो उसमें ये जो आपके, उम, पांच सेंटेंस आए थे उन्हें सीक्वेंस के हिसाब से जमाना था। पहला जो रहेगा उसमें ये रहेगा कि my school opens nine three A M, मतलब सुबह मेरा स्कूल सुबह साढ़े नौ बजे शुरू होता है। दूसरा उसी में आएगा I study six subject there, मैं वहाँ पर छः सब्जेक्ट्स पढ़ता हूँ। उसके बाद में आपको तीसरा लिखना है an interval we take lunch, उसमें तीसरा सेंटेंस रहेगा कि भाई लंच में हम वहाँ पे, अ, इंटरवल में हम लंच लेते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट जो चौथा सेंटेंस रहेगा वो था in last period we play games, अंतिम पीरियड में हम गेम्स प्ले करते हैं, खेलते हैं। और उसके बाद में हमारे साढ़े तीन बजे छुट्टी हो जाती है, it closes at three thirty P M. तो इस तरीके से आपको ये सेंटेंस का सीक्वेंस जमाना था। उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, देखेंगे आप यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये जो, उम, अगला सेंटेंस था, अ, it is the last day of the year, तो यहाँ पे आपको लिखना था लास्ट डे, वो जो एक से, इसको भी रीअरेंज करना था। ये जो सेंटेंस था जो अलग-अलग पार्ट्स में था, तो आपको यहाँ पे लिखना है इट इज़, तो ये इसका रहेगा सही जो सीक्वेंस रहेगा वो ये रहेगा it is the last day of the year. और इसी में दूसरा जो सेंटेंस था उसमें रहेगा I am not free this evening, मैं आई इस इवनिंग को फ्री नहीं हूँ, तो इसका सीक्वेंस रहेगा I am not free, uh, this evening. उसके बाद में कुछ मिस-, मिसिंग लेटर्स वाले थे, अ, दो वर्ड्स थे, आप यहाँ पे देखेंगे तो एक था बिकॉज, तो जिसकी स्पेलिंग रहेगी B E C A U S E because, और एक थी ग्राउंड, तो उसका इस-, उसकी स्पेलिंग रहेगी G R O U N D, ठीक है। नेक्स्ट जो अगला था उसमें आपको प्लूरल, अ, बनाने थे, तो प्लू-, प्लूरल जो बनाने थे उसमें एक तो था कि फुट, तो फुट का जो प्लूरल है तो इसका फुट का रहेगा फिट। और नेक्स्ट था पोस्टमैन, तो पोस्टमैन में P O S T M E N, postman में एम ए एन की जगह एम ई एन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद कुछ और, अ, जो क्वेश्चंस थे उसमें एक था जेंटल, तो जेंटल का मतलब बताना है काइंड रहेगा। नॉट रिलेटेड टू हॉस्पिटल, अब एक जो दिया हुआ था क्वेश्चन उसमें था कि भाई इसमें से कौन सा एक हॉस्पिटल से रिलेटेड नहीं है, तो नॉट रिलेटेड टू हॉस्पिटल वो कारपेंटर आएगा इसका राइट आंसर। और एक और क्वेश्चन था बैलून टू द क्राइंग, तो उसमें आएगा द, द क्राइंग चाइल्ड। हाँ, तो अब देखिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो आपका, अ, क्वेश्चन है वो है do you know Mohit who, तो मोहित के बाद में यहाँ पे आएगा इसके लिए हु आएगा। नेक्स्ट लिखा हुआ है द ब्रिज इज अक्रॉस, तो ब्रिज वाला जो क्वेश्चन था उसमें आएगा अक्रॉस। और अगला था would you like to help me, तो यहाँ पे आएगा वुड, ऑप्शन जो है रहेगा इसका वुड, इसका अक्रॉस, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे और जैसे जैसे क्वेश्चन और मिलेंगे हमें तो हम उसका भी सॉल्यूशन करेंगे, देखेंगे। ओके, थैंक यू, बाय।